Hello friends, welcome to Jyoti's kitchen. आज ज्योति किचन में मैं लाई हूँ आपके लिए aam panna की recipe, जो कि गर्मियों में बहुत ही अच्छी होती है। इससे हमें लू नहीं लगती है और ये बहुत ठंडक रखती है। इसे बनाना भी बहुत आसान होता है। ऐसे तो aam panna दो तरीक़ों से बनता है। एक आप आम को बॉईल करके बना सकते हो और दूसरे पकाकर भी बनाया जाता है। इस पे मैंने आम को पकाकर बनाया है। इसमें एक मैंने दोनों में छेद कर दिया। अगर आप छेद नहीं करोगे तो ये बहुत ही दिक्कत आएगी पकाने में, इसलिए इसमें मैंने छेद कर दिया। अब इसे अच्छे से हमें कम आँच में पका लेना है। चारों तरफ से आम अच्छे से पक जाएगा तो ये बहुत ही अच्छा सा हो जाता है। इसे मैश करने में हमें कोई दिक्कत नहीं आती है। ये देखिए आम अच्छे से पक गया है। अब इस पे मैंने फ्रिज का पानी यूज़ किया है। ठंडे पानी में आम को डालकर हमें लगभग आधे घंटे के लिए इसे छोड़ देना है। ऐसा करने से आम में जो गर्मी होती है वो निकल जाती है। अब इसे हम आधे घंटे के बाद इसे निकाल लेंगे। पानी से निकाल कर पहले हमें आम के छिलकों को अच्छे से निकाल लेना है। इसके बाद इसे छिलके को निकाल कर दोनों आम के छिलकों को मैं निकाल लूँगी। ये देखिए, अब इसे हम पानी डाल देंगे। पानी डालकर हमें इसे अच्छे से मैश कर लेना है। इसे मैंने हाथों से ही मैश कर लिया है। अब इस पे मैंने दो चम्मच चीनी यूज़ की है, हाफ छोटा चम्मच नमक डाल दिया। अब इसे हम मिक्स कर लेंगे। इसके बाद इसमें यूज़ करने के लिए मैंने जीरा और मिर्च को हल्का सा भून लिया है। इन दोनों को थोड़ा सा हमें रोस्ट कर लेना है। ये देखिए जीरा का कलर अलग हो गया है, ये बहुत अच्छे से भुन गया है। अब इसे हम इसे हमें दरदरा ही रखना है, बहुत महीन नहीं करना है, इसलिए मैंने इसे डालकर इसे कूटकर इसका पाउडर तैयार कर लिया है। अब मैं इसे आम में डाल दूंगी। जीरा भी गर्मी में ठंडक देती है, इसीलिए जीरा यूज़ करना फ़ायदेमंद होता है।
अब किसी ग्लास में मैं बर्फ़ के दो चार टुकड़े डाल देती हूँ और इसमें हम जो मैंने aam panna बनाया था उसे डालकर इसे सर्व कर दूँगी। अगर aam panna की वीडियो आपको अच्छी लगे तो मेरे चैनल को subscribe करें और वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही यूज़फुल रेसिपी पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।